जैश्री हरीमित्रों, श्री ओम नमो नरायना, माया पती नरायन के चड़नों में सीसनवाय, दस्वा ध्यायकार्टिक लिखू नरायन राय राजा पृतु बोले, हे रिशीवर नरायन आपको प्रणाम है, क्रिप्या अब ये बताने की क्रिपा कहिजिए, कि जब भगवान शंकर ने अपने मस्तक के तेज को शीर सागर में डाला, तो उस समय क्या हुआ नराजी बोले, हे राजन, जब भगवान शंकर ने अपना वहते शीर सागर में डाल दिया, तो उस समय वह शीकरी भालक होकर सागर के संगम पर बैठकर संसार को भैदेने वाला रुदन करने लगा, उसके रुदन से संपून जगत व्याकुल हो उठा, लोग पाल भी व्या पायमान हो गया, शंकर सुवन के रुदन से संपून ब्रह्मान व्याकुल हो गया, यह देखकर सभी देवता और रिशी मुने व्याकुल होकर ब्रह्मा जी की शरण में गए और उन्हें प्रनाम करके उनकी स्तुति करने लगे, उन सभी ने ब्रह्मा जी से का हे पितामा, य जहतों बहुत ही विकट प्रिस्तिती उत्पन हो गई है। महा योगिन इसको नस्ट कीजिए। देटाओं के मुख से इस प्रकार सुनकर ब्रह्मा जी सत्य लोग से उतर कर उस बालग को देखने के लिए सागर तट पर आये। जानता हूं कि यह गंगा सागर के संगम पर पगड़ हुआ है। इसलिए है जगत गुरु आप इस बालग को जात करम आदि संसकार करके इसका जातक फल बताईए। नारज जी ने राजा पृतु से बोले। सागर ब्रह्मा जी के गले में हाट डालकर बार बार उनका अकरशन कर रहा था। फिर तो उसने ब्रह्मा जी का गला इतनी जोर से पकड़ा कि उससे पीडित होकर ब्रह्मा जी की आँखों से अश्रू टपकने लगे। ब्रह्मा जी ने अपने दोनों हाथों को जोर लगा कर किसी प्रकार सागर से अपना गला शुड़वाया और सागर से कहा हे सागर सुनो मैं तुम्हारे इस पुत्र का जातक फल कहता हूं मेरे नेट्रों से ये जो जल निकला है इस कारण इसका नाम जाल अंदर हो गा उत्पन होते ही ये तरुना वस्था को प्राप्त हो गया है ये सब सास्रों का प्रगामी, महा प्रगामी महावीर, बलशाली, महायोदा और रंड में विजय प्राप्त करने वाला होगा यह बालक सभी देट्यों का अधिपती होगा यह किसी से भी पराजित नह होने वाला तथा विश्णु को भी जीतने वाला होगा भगवान शंकर को छोड़ कर यह सबसे अवध्य होगा जहां से इसकी उत्पत्ती हुई है यह वहीं जाएगा इसकी पत्मी बड़ी पती वरता, सोभागे शालनी, स्वर्गसुंद्री, परम्मनोहर, मदुर्बानी बोलने वाली तता शीलवान होगी सागर से इस प्रकार कहकर बरमा जी ने शुक्राचारे को बुलवाया और उनके हालत हाथों में बालक करा जमिशिक कराकर स्वयम अंतरजान हो गए बालक को देखकर सागर की प्रसंता की सीमा नहीं रही वहर्शितमन से घर आ गया फिर सागर में उस बालक का लालन पानन करके उसे पुष्ट कर किया फिर काल ने मी नमक असुर को बुला कर वृंदा नमक से नमक कन्या से वीदी पुरोक उसका विवा करा दिया उस विवा में उसे बड़ा उत्सफ हुआ श्री शुक्रादर के पुर्भाव से पत्ती सहीजले अंगर त्य तोका राजा हो गया ओ कार्थिक वाम अज्ञाय दस स्वाब ओननमो भगवत देवासु देवाये ओन्नमो भगवते वासु देवाए, कृष्ण देवाए, कृष्ण देवाए, ओन्नमो भगवते वासु देवाए, ओन्नमो भगवते वासु देवाए, ओन्नमो भगवते वासु देवाए, कृष्ण देवाए, कृष्ण देवाए, कृष्ण देवाए, कृष्ण देवाए, क झाल झाल